नमस्कार, Food Cravings Unlimited में आपका स्वागत है, तो आज की हमारी वेसीपी है, मोमोस, तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी कि वेज और वेज फ्राइड मोमोस कैसे बनाना है? तो इसके लिए हमें चाहिए, यहाँ पर मैंने एक से देड़कप मैदा लिया है, उसमें थोड़ा सा नमक डाला है, उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, और थोड़ा थोड़ा पानी डालके हम उसका आटा तल लगा लेंगे, बहुत सौफ्ट आटा नहीं लगाना है, हम रोटी के लिए जैसा आटा बनाते हैं, उससे थोड़ा हाड आटा लगाना है, यहाँ पर आटा बनके तयार है, अब इसको हम 15-20 मिनिट के लिए ढखके रख देंगे, अब हम मोमोस की स्टफिंग तयार करेंगे, तो यहाँ पर मैंने लिए हैं, बंद गोभी, गाजर, हरा धनिया, लहसुन और अधरक, बारिक कटावा, बारिक कटी हुई हरिमेज, और हरा प्याज यहाँ पर मैंने लिया है, अब एक पैन में हम एक चमच, तेल डाल देंगे, उसमें डाल देंगे फिर, लहसुन और अधरक, और हरिमेज, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर हम इसमें डाल लेंगे, पत्ता को भी, बारिक कटी हुई, और गाजर, ग्रेटेट, और इसको एक मिनिट के लिए पका लेंगे, हाई फ्लेम पे और उसमें डालेंगे फिर नमक, काली मिर्च का पाउडर, वन टीं स्पून शुगर, और सोया सास, एक चमच, और उसको अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे, और ग्यास बंद कर देंगे, यह हमारे स्टफिंग बन के रेडी है, अब इसको हम थंडा होने देंगे, थंडा होने के बाद इसमें हम डालेंगे, हरा प्याज और हरा धनिया और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यहाँ पे हमारी स्टफिंग रेडी है, अब हम मोमोज बनाएंगे, तो उसके लिए मैंने यह साइज का बॉल बना लिया है, चोटा सा, उसको अच्छे से गोल शेप में बेल लेंगे, उसको पतला बेलना है, अब उसमें हम स्टफिंग डाल देंगे, यहाँ पर मैंने एक से देढ़ चमल स्टफिंग डाली है, तो मोमोज का आकर देने के लिए अब हमें यहाँ पर एक साइड से आशा प्लेट लगा लेना है, और दूसरी साइड से यहा पर थोड़ा सा पानी लगा लेना है, और इसको ऐसा फिक्स कर देना है तो यहां पर हमारा मुमोज बनके एक दम रिडी है इस तरह से मैंने सभी मुमोज बना लिए है अब एक कड़ाई में हम पाने डाल देंगे उसको गरम होने के बाद इस बर्तन को ग्रीस कर लेंगे और उसमें हम मुमोज रख देंगे और इसको हम 15-20 मिनिट के लिए रखकन रखके पकने देंगे 15-20 मिनिट हो गया है यह मुमोज बनके एक दम रिडी है अब इसको हम निकाल लेंगे गरमा गरम मुमोज रेट ट्रटनी के साथ बहुत ही अच्छे लगते है तो इसको मैं सर्करूंगी रेट मुमोज चटनी के साथ यह चटनी की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है तो यह गरमा गरम मुमोज खाने के लिए एक दम रिडी है तो जिए अब यह थंडे हो जाए तो अब हम इसको फ्राइ कर लेंगे फ्राइड मुमोज बनाने के लिए तो यहाँ पर मैंने एक कड़ाई में तेल डाला है उसको हम विडियम हीट पर मुमोज डाल देंगे लो हीट पर नहीं पकाना है जब तेल अच्छा सा गरम हो जाए तब इसमें मुमोज डालना है इसको फ्राइ होने के लिए दो से तीन मिनिट लगते हैं यहाँ पर हमारे प्राइड मुमोज भी बनके रेडी है इसको मैंने सेम रेड चटनी के साथ सर किया है तो थैंक्स फॉर वाचिंग मैं रेसिपी